नमस्कार दोस्तों श्वागत है आप शिवी का अपने प्रिवारता नॉलेज पला जाम है उम्मीद करता हूँ आप लोग स्वास्त होंगे और अपनी तैयारी इच्छे से कर रहा होंगे तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि एक दो देन और क्लास चलेगी आपकी वैसे आज आज आपकी लास्ट क्लास होने वाली है उसके बाद आप लोगों को कुछ जानकारी मिलेगी कल साम को आठ वजे कल चार मई है चार मई को साम को आठ वजे सभी लोग क्लास में और क्लास को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कर देंगे ज्यादा से ज्यादा लोग क्लास में आएं उसमें आप लोगों के लिए बहुत बड़ा प्लान किया गया है बहुत बड़ी प्लानिंग की गई है आपके सिलेक्शन के लिए तो आप सभी लोग आये क्लास में और ज्यादा से ज्यादा लोग आई एक क्लास में चलिए तो अब आपकी यहां पर आज की क्लास में जुलो जी की कुछ इंपोर्टन्ट कुश्चन्स कराए जाए जाएंगे तो जो लोग चैनल पर पहली बार आई हुए हैं बोलोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बेल आईकन प्रेश करेंगे ताके आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय से पहुँच चाहिए और क्लास को एक बार सेयर कर दीजिए जिससे जो साथी छूट गए हों वो भी क्लास में आजाए तो असुरू करते हैं आज की कुश्चन्स कल सभी लोग आएंगे क्लास में और क्लास को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करेंगे क्योंकि ज्यादा से ज्यादा लोग क्लास माना चाहिए आप लोगों के लिए बहुत बड़ी प्लानिंग की गई है यहां अब तक आपके करा दिये गए थे वो जो प्लानिंग की गई है जब तक हम कराएंगे तब तक जो बच्चा टिका रहा वाँ पे मैं बता रहा हूं कि उसका बहुत अच्छी रेंग के साथ सेलेक्शन होगा वो सब आपको कली पता चलेगा कल आप सभी लोग आईए क्या उसमें प्लानिंग की है तो कल सभी लोग आईए आठ बजे चलिए आप यहां पे कोशन सुरू करता है एक बरढ़ांद पुरुष एक शामान महला से विवा करता है बरढ़ांदता के लच्छर उत्पन होंगे उसके जब बरडांद पुरुस का विवा एक सामान महिला से होता है तो बरडांद ता कि लच्छड किसम उत्पन होंगे पुत्रों में, पुत्रियों के पुत्रों में, पुत्रों के पुत्रों में या पुत्रियों में तो ये लच्छड उत्पन होंगे पुत्रियों के पुत्रों में आप लोगों को बता दें कि पुत्री कभी बरडांद नहीं होती है पुत्री जो होती है पुत्री कभी बरडांद नहीं होती है पुत्री जो होती है वो कभी बरडांद नहीं होती है यह बाहक होती है, बाहक होती है, और जो पुत्र होता है या तो बढ़ान्द होगा या सामान्न होगा, पुत्र जो होता है या तो बढ़ान्द होगा या सामान्न होगा, चलिए नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं, नेक्स्ट है, निमलेखित में से कौन एक लिंगसहलंगन रोग है? लिंगनसहलंगन रोग है, कुस्ट लिुकीमिया बरडांदता या अच्छाय रोग? तो इसमें जो बरडांदता है, वो लिंगसहलंगन रोग है, C और जाएगा इसका, next question देखिए next step आपका मेमत पूरवज है मेमत किसका पूरवज है कुत्ते का हाथी का उठ का या घोड़े का तो ये मेमत आपका हाथी का पूरवज है ये options ये options ये बी options ही हो जाएगा next step का मलेरिया परजीवी तथा अमीवा को किस रेडी में रखा गया है प्रोटो जुवा एनिलेडा पौरिफिरा या नन अफदीज तो इसको रखा गया है प्रोटो जुवा में ये options ही हो जाएगा next question देखिए आप लोग ऐसे आंसर करते रहे हैं और class को share कर दीजे ये आपका मानम मीवा मॅस्तिस्क में बुद्धी का कईणर है टो बुद्धी कहां पर होती है मानम मस्तिस्क में सेरीवरम में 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 अवाला कर पघ़ते हैं नेक्स्ट कोशन देखते हैं बस्ikthã क के इनक्स्वी देख को सब्सक्याम कर दな paper कि वीच्वा में होते है को पूर करना परींद तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बिरक और नेक्स्ट कुस्चिन आपका निम लिखित में से कौन मानब मात्र के लिए उप्योगी नहीं है निम लिखित में से कौन मानब मात्र के लिए उप्योगी नहीं है तो प्योगी नहीं है इसमें इसका राइट आंसर हो जाएगा फीता क्रम C option है फीता क्रम चलिए next question देखते हैं जीवों के प्राकरतिक चैन का सिध्धान्त प्रतिपादित किया तो यह किया था डार्विन है next question देखिए तो मेड़क में फर्टिलाइजेशन की प्रकरति वाही होती है मतलब बाहर फर्टिलाइजेशन होता है मेड़क में next है आपका किस रुदेरवर्ग में दौना एंटिवाड़ी पाई जाती है देखो एक एंटिजन होता है एक एंटिवाड़ी होती है तो कौन से बिलड़ ग्रॉप में दौना एंटिवाड़ी पाई जाती है तो यह है O O बिलड़ ग्रॉप जो होता है वो उसमें दोनों एंटिबाडी पाई जाती है और O में एंटिजन एपसेंट होता है O में एंटिजन एपसेंट होता है और AB में एंटिबाडी एपसेंट होती है एंटिबाडी AB में एंटिबाडी एपसेंट होती है और O में एंटिजन एपसेंट होता है वो में दोनों अधिक बॉड़ी पाई जाती है चलिए नेक्सट कॉश्चन देखते हैं आपेटोफस एक आपेश क्या है तो आपोपस जो है वो बहा क्रषब के ओऊ सिफ़केणी नेक्स csar नेक्स क्वुश्चन देखिए next question है मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा किश में पाई जाती है मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा किश में पाई जाती है रक्त में मूत्र में ब्रक्क में या हर्दा में तो शब लोग फटाबट अमसर करते जिए इसका एक पाई जाती है मूत्र मैं Next आपका गरवाशय में शिशु के विकास की जानकारी है किसका पिडियू कहाता है उसमें जानकारी लगा जाती है तो उसके लिए किसका पिडियू कहाता है एक्ष केरड़ों, अल्ट्रा शाउंड केरड़ों, अल्ट्रा वाइलेट केरड़ों, गामा केरड़ों या अल्ट्रा शाउंड, तो इसके लिए किसका प्रियू कहता है, अल्ट्रा शाउंड का, किस रुदिर बर्ग में एंटी वाड़ी नहीं पाई जाती है, अब भी मैंने आपको उपर बताया था, उपर कुश्चन था, कौन से में एंटी वाड़ी एफश्चन होती है, तो यह आपका मैंने बताया था, A, B, C, अप्शन से हो जाएगा, नेक्स्ट कुश्चन है आपका शर्प में मद्यकर्ड नहीं होता है, वे ध्वनी ग्रेंड करता है, शर्प में मद्यकर्ड नहीं होता है, लेकिन वे ध्वनी किश्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च नेक्स्ट आपका मनुष्य के शरीर में मुख नाटरोजनी अफशेस्ट कौन सा होता है तो मनुष्य के शरीर में कौन सा होता है यूरिया नेक्स्ट आपका अधिकांस कीट शुशन कैसे करते हैं ज्यादातर कीट शुशन कैसे करते हैं तो चाल से बातक तंतर शे फैपड़े शे या कलॉंग शे तो यह करते हैं बातक तंतर शे बी आप संती होगा नेक्स्ट कुश्चन देखिए आप लोग ऐसी आंसर करते रही है फटाबट यह आपका बढ़ दान दता वाले बेक्टी को लाजंग दिखाई देगा जिसको बढ़ दान दता होगी उसको लाल जंग नीला बेंगनी हरा या पीला कैसा दिखाई देगा तो लाल जंग जो होगा वो हरा दिखाई देगा हरा वाला जो होगा वो लाल दिखाई देगा और लाल वाला हरा दिखाई देगा बढ़ानता का जो ब्यक्ति होता है उसको हरे और लाजंग में अंतर इसपस्ट नहीं कर पाता है चलिए next question देखते हैं बिरूड के विकास के लिए निमलिखित में किस अंग के द्वारा खाद की पूर्ती की जाती है तो कौन से अंगे की द्वारा खाद की पूर्ती की जाती है इसका राइट अंसर हो जाएगा बीजांड सन डी अप्सन सी हो जाएगा next question देखिए next question है समझात अंग होते हैं समझात अंग होते हैं रचना में अश्मान next है आपका मदमक्खियों का पालन कहलाता है मदमक्खियों का पालन क्या कहलाता है शेरी कल्चर, पीसी कल्चर, हार्टी कल्चर या एपी कल्चर तो मदमक्खिय पालन जो होता है उसको एपी कल्चर बोलते है next question है क्रेफ्ट चक्र में किसका संस्लिटा होता है चलिए आज सेकेंड लास्ट कुश्यन देखते हैं गोसला बनाने वाला एक मात्र शांप है यह अधा कौन दसर पर है जो गोश्ला बनाता है चेन वाइपर किंग कोब्रा करय त्यायन में शे कोई नहीं तो किंग कोब्रा जो है वह घोश्ला बनाता है बी ओक्स ओसी हो जाएगा चलिये आज का लास्ट कोश्यन देखते हैं तारा मचली निम लेखेद में से किस संग का प्राड़ी है तारा मचलिया इसको स्टारफिश बोलता है तो यह जो है यह काइनो डर्मेटा की है स्टारफिश यह काइनो डर्मेटा में आती है चलिए आज की आपकी क्लास यहीं पे खतम होती है आप सभी लोग आईए कल की क्लास में कल चार मईए है, चार मईए कुछ शाम को आठ वजे यानि इतनी टाइम सभी लोग आएंगे क्लास में उसमें आप लोगों के लिए बहुत बड़ी प्लानिंग की गई है और ज्यादर से ज्यादर लोगों किशाथ आएंगे ज्यादर से ज्यादर लोगों कुछ शेयर कर देंगे और ज्यादर से ज्यादर लोगों किशाथ आएंगे क्लाश में और मैं आपको बता सकता हूँ कि जो बच्चा मैं उसमें जो प्लानिंग करूंगा उसके जो बच्चा लगातार बना रहा हमारे शाथ जब तक मैं उसमें जो कुछ कराऊंगा वो लगातार बना रहा उसका सेलेक्शन बहुत अच्छी रेंक के साथ हो जाएगा इसलिए और ज्यादा जानकारी तो आपको कल मिल जाएगी कल साम को आठ बजे चलिए तो अब मिलेंगे आपको कल साम को आठ बजे सभी लोग आएगा वसमें अगर कलास अच्छी लगे हो तो कलास को लाइक कीजिए जादा से जादा लोगों तक शेर कीजिए और जो लोग चैनल पर पहली बार आएगे हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे वेल आइकन प्रेश करेंगे ताक आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समयशे पहुंशे के चलिए तो मिलेंगे आपको कल की कलास में तब तक के लिए जैहिंद बंदे मातरम